नमस्ते, मैं हूँ डॉक्टर सुरेश और Teacher Education Simplified चैनल में आपका स्वागत है। स्क्रीन कास्टिफाई का ये Part 2 है। Part 1 में मैंने ये बताया है कि इस एक्सटेंशन को गूगल क्रोम में किस तरह से ऐड किया जाता है और उसकी जो पहली फैसिलिटी है रिकॉर्ड फ्रॉम टैब, इसके बारे में Part 1 में बताया है। इस इस भाग में मैं आपको बताऊंगा आगे के दो फीचर। जैसे कि आपको पता है स्क्रीन कास्टिफाई एक एक्सटेंशन है गूगल क्रोम में जिसको हम ऐड कर सकते हैं, जो कि एक अच्छा सा स्क्रीन रिकॉर्डर है। तो देखते हैं कि डेस्कटॉप रिकॉर्डिंग किस तरह से की जा सकती है। उसके लिए हम गूगल क्रोम को ओपन करते हैं। इसके लिए हमारा इंटरनेट कनेक्शन होना ज़रूरी है क्योंकि और हमें लॉगिन भी किया होना ज़रूरी है। क्रोम में हम स्क्रीन कास्टिफाई के इस आइकॉन पर क्लिक करते हैं तो ये डायलॉग बॉक्स आ जाता है। इसमें हमें डेस्कटॉप पे क्लिक करना है। पहले पार्ट में मैंने दिखाया है कि ब्राउज़र टैब को रिकॉर्डिंग किस तरह से करते हैं। अब देखते हैं कि डेस्कटॉप को किस तरह से किया जाता है। तो ऑफकोर्स हमें उसके साथ आवाज़ चाहिए तो हम यहाँ पे इसको ऑन रखते हैं। ये अब ऑन पोजीशन में तो माइक्रोफोन ऑन होता है तो हम जो भी नरेट करेंगे उसके साथ वो उसका भी रिकॉर्डिंग हो जाएगा। उसके साथ अगर हम खुद भी दिखना चाहते हैं तो हम ये ऑन पोजीशन पे रखते हैं। तो इसके वजह से जैसे कि हम पावर पॉइंट के साथ एक्सप्लेन करना चाहते हैं और आप हम चाहते हैं हम खुद भी दिखे तो प्रेजेंटर भी यहाँ पे दिख सकता है अगर हम इसको ऑन करते हैं। जैसे ही ऑन करते हैं हम रिकॉर्ड पे उसके बाद क्लिक करेंगे। तो क्लिक करने के बाद ये ऑप्शन आएगा कि हमें क्या शेयर करना है, क्या रिकॉर्ड करना है, कौन सी विंडो रिकॉर्ड करनी है या कौन सा स्क्रीन रिकॉर्ड करना है। तो उसमें हमें सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद ये सिलेक्ट करने के बाद हम शेयर पर क्लिक करते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे पावर पॉइंट शेयर किया है तो पावर पॉइंट यहाँ पे ओपन हो जाता है। अब मैं इस पावर पॉइंट को प्ले करूँगा और उसके साथ पूरा एक्सप्लेनेशन करूँगा। जिस तरह से पूरा पावर पॉइंट शो बना के करते हैं उसी तरह से इसको भी मैं प्रेजेंट करूँगा, उसके साथ एक्सप्लेन करूँगा। होने के बाद आप यहाँ नीचे देख सकते हैं, यहाँ पे स्टॉप शेयरिंग करते ही उसका रिकॉर्डिंग स्टॉप हो जाएगी, तो ये विंडो ओपन हो जाएगी। ये वीडियो जो रिकॉर्ड होगा स्क्रीन रिकॉर्डर के साथ, पावर पॉइंट के साथ और मेरे खुद के वीडियो के साथ, यहाँ पे इस तरह से विंडो ओपन हो जाती है। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया कि ये वीडियो जो होता है बाय डिफ़ॉल्ट गूगल ड्राइव में से होता है। तो यहाँ पे हम ये इस तरह की रिकॉर्डिंग देख सकते हैं। यहाँ प्रेजेंटर खुद है और यहाँ पे प्रेजेंटेशन भी है। तो इस तरह से यहाँ पर ये रिकॉर्डिंग हो गई है। हम चाहे तो इसको शेयर टू क्लासरूम कर सकते हैं या फिर पब्लिश्ड ऑन यूट्यूब कर सकते हैं या फिर इसकी लिंक भी जनरेट कर सकते हैं। हम चाहे तो इसको कंप्यूटर में भी डाउनलोड कर सकते हैं।
इस तरह से हम पूरा जो स्क्रीन रिकॉर्डर है पावर पॉइंट के साथ इस क्रोम की मदद से कर सकते हैं। अब इसमें लास्ट वाला जो फैसिलिटी है वो वेब कैम ओनली, उसका भी हम इस्तेमाल करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे माइक्रोफोन को ऑन कर कर देते हैं और यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट कैमरे को ऑफ नहीं कर सकते क्योंकि ये सिर्फ वेब कैम की रिकॉर्डिंग है, इसलिए यहाँ पर ऑन ऑफ का ऑप्शन नहीं है क्योंकि इसका ऑन होना ज़रूरी है। अगर आप उसके साथ रिकॉर्डिंग भी करना चाहते हैं तो आपको माइक्रोफोन इस ऑन पोजीशन में रखना ज़रूरी है। जैसे कि पहले भी वीडियो में मैंने बताया कि काउंटडाउन फाइव सेकंड का मतलब है कि जैसे हम स्टार रिकॉर्ड पे क्लिक करेंगे तो फाइव सेकंड का काउंटडाउन आएगा, उसके बाद हम अपनी रिकॉर्डिंग शुरू कर सकते हैं। तो इस रिकॉर्डिंग पे क्लिक करने के बाद इस तरह से आप खुद इसमें दिखने लग जाएंगे और आपको जो भी रिकॉर्डिंग करनी है, आपको जो भी बोलना है आप उसमें रिकॉर्ड कर सकते हैं। यहाँ पे पॉज और स्टॉप का भी बटन है। आपकी रिकॉर्डिंग पूरी हो जाने के बाद आप इस स्टॉप पे क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद ये video recorded studio recorded video ये क्रोम में ओपन हो जाएगा और इस तरह से हम इसको, जैसे कि मैंने पार्ट वन में भी बताया कि इसको हम ट्रिम कर सकते हैं दोनों तरफ से, ये ट्रिम कर सकते हैं, थोड़ा एडिट करने की फैसिलिटीज़ में है। जैसे हम इसको ट्रिम कर देंगे तो इसके बाद हम इसको शेयर कर सकते हैं या फिर शेयर टू गूगल क्लासरूम भी कर सकते हैं या फिर पब्लिश कर सकते हैं यूट्यूब पर सीधे, या फिर लोकल कंप्यूटर में यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। इस तरह से हम स्क्रीन कास्टिफाई का यूज़ करके स्क्रीन रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसकी एक दो लिमिटेशन है, एक तो सिर्फ क्योंकि हम फ्री वर्जन यूज़ करते हैं तो सिर्फ फाइव मिनट तक के ही वीडियो इसमें रिकॉर्ड कर सकते हैं। और ये स्क्रीन कास्टिफाई जो है ये यूज़ करने के लिए हमें गूगल अकाउंट से इसको लिंक करना ज़रूरी होता है। इसका सीधा मतलब ये है कि गूगल अकाउंट की जो भी हमारी जानकारी वो स्क्रीन कास्टिफाई को जाएगी। यही नहीं, जब हम गूगल क्रोम में कुछ भी सर्च करेंगे, जो भी एक्टिविटीज़ करेंगे, उस सारी उसका सारा डेटा जो स्क्रीन कास्टिफाई के पास जाएगा। तो ये भी थोड़ी सी रिस्क की बात है, तो आप इसके बारे में सोच सकते हैं। इस तरह से आप स्क्रीन कास्टिफाई के गूगल क्रोम के एक्सटेंशन का यूज़ करके अच्छे से एजुकेशनल वीडियो बना सकते हैं। Thank you for watching.